madh nished एग्जाम के जितने भी अभ्यर्थी तैयारी कर रहे हैं उन सभी का इस वीडियो में स्वागत है। और आज का क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। देखिए आज का जो पहला क्वेश्चन है कि कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त रेडियो आइसोटोप कौन सा है। फटाफट सही जवाब बताइएगा कि कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त रेडियो आइसोटोप कौन सा है। तो एक का अगर आप ऑप्शन ए बता रहे हैं कोबाल्ट सिक्सटीन, तो आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त रेडियो आइसोटोप कौन सा है, तो कोबाल्ट सिक्सटीन है। तो ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न दो नंबर है, लक्षद्वीप की राजधानी कहाँ है। सभी लोग कमेंट बॉक्स में सही सही जवाब बताएंगे कि लक्षद्वीप की राजधानी कहाँ है। तो देखिए दो का अगर आप ऑप्शन सी कावारती बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल राइट आंसर है। ऑप्शन के अनुसार लक्षद्वीप की जो राजधानी है वो कावारती है, यानी दो का ऑप्शन सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न का सही जवाब बताइए तीन नंबर कि नाटो का मुख्यालय कहाँ है। फटाफट सही जवाब बताइए, I am waiting for your answer. NATO का मुख्यालय कहाँ है। आप लोग सही सही जवाब बताइए कि नाटो का मुख्यालय कहाँ है। नाटो का मुख्यालय कहाँ है। तो देखिए तीन का अगर आप ऑप्शन डी बता रहे हैं ब्रुसेल्स, तो आपका बिल्कुल सही जवाब है। ब्रुसेल्स नाटो का मुख्यालय है। एन ए टी ओ यानी नाटो का मुख्यालय कहाँ है, ब्रुसेल्स में है। तो तीन का ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चार का फटाफट सही जवाब बताइए कि एशिया विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ है। एडीबी का मुख्यालय पूछा जा रहा है। ये क्वेश्चन पहले भी बताए हैं आपको और बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको याद भी रखना होगा कि एशिया विकास बैंक यानी एडीबी एशियन डेवलपमेंट बैंक का मुख्यालय कहाँ है। तो बहुत बार आपको बताया है इस प्रश्न का सही जवाब कि एशिया विकास बैंक का जो मुख्यालय है वो मनीला में है। तो चार का ऑप्शन ए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पाँच का सही सही जवाब बताएं कि मानव हृदय में कितने वाल्व होते हैं। मानव हृदय में कितने वाल्व होते हैं। I am waiting for your answer. फटाफट सही जवाब बताएं कि मानव हृदय में कितने वाल्व होते हैं। देखिए मानव हृदय में चार वाल्व होते हैं, जबकि अगर मछली का पूछा जाता है कि मछली के हृदय में कितने वाल्व होते हैं, तो मछली के हृदय में दो वाल्व होते हैं। तो दोनों याद रखिएगा, अगर मछली का पूछे तो दो हो जाएगा और मानव का पूछे तो चार हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लीजिए कि गौतम बुद्ध द्वारा ज्ञान प्राप्ति की घटना क्या कहलाती है। I am waiting for your answer. देखते हैं कितने लोग इस प्रश्न का सही सही जवाब बताते हैं कि गौतम बुद्ध द्वारा ज्ञान प्राप्ति की घटना को क्या कहते, कहा जाता है।
फटाफट बताइए, गौतम बुद्ध द्वारा ज्ञान प्राप्ति की घटना को क्या कहा जाता है? तो देखिए ज्ञान प्राप्ति की घटना को संबोधि के नाम से जाना जाता है, तो ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। महाभिनिष्क्रमण नहीं होगा। और आपको बता दें कि सारनाथ में गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था और उप, उद, उस उपदेश का धर्मचक्र परिवर्तन कहा जाता है। उपदेश देने की जो घटना है उसको धर्मचक्र परिवर्तन कहा जाता है और ज्ञान प्राप्ति को संबोधि के नाम से जाना जाता है। मानव शरीर में कुल कितनी हड्डियां पाई जाती है? I am waiting for your answer. सभी लोग सही सही जवाब बताएंगे कि मानव शरीर में कुल कितनी हड्डियां पाई जाती है। देखिए अगर आप ऑप्शन बी 206 बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल राइट आंसर है। मानव शरीर में कुल कितनी हड्डियां पाई जाती है? तो 206 हड्डियां पाई जाती है, तो ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। पल्लवों की राजधानी कहाँ थी? नेक्स्ट प्रश्न का सही सही जवाब बताइए कि पल्लवों की राजधानी कहाँ थी। देखिए अगर आप 8 का ऑप्शन है कांचीपुरम बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल सही जवाब है। पल्लवों की राजधानी कांचीपुरम है, तो ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न का सही जवाब याद रखिएगा कि नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है। 9 का सही सही जवाब बताइए कि नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है। देखिए 9 का अगर आप ऑप्शन सी कर्नाटक बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल सही जवाब है। नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक राज्य में स्थित है, तो 9 का ऑप्शन सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न का सही सही जवाब बताइए, गुप्त संवत की स्थापना किसने की थी? गुप्त संवत की स्थापना किसने की थी? 10 नंबर प्रश्न का सही सही जवाब बताइए। और देखिए जितने भी दोस्त अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं उन सभी से रिक्वेस्ट है कि आप सभी वीडियो को लाइक कर दें। जितने भी दोस्त चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि डेली क्लास का नोटिफिकेशन उन तक पहुंच सके। और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा तभी क्लास को नोटिफिकेशन मिल पाएगा। तो फटाफट बताइए 10 का सही जवाब कि गुप्त संवत की स्थापना किसने की थी। देखिए चंद्रगुप्त प्रथम बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल राइट आंसर है, चंद्रगुप्त प्रथम गुप्त संवत की स्थापना किया था। नेक्स्ट का सही सही जवाब बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है। I am waiting for your answer कि निम्नलिखित में कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है। ये क्वेश्चन आपको बहुत बार भी कराए हैं, लेकिन देखते हैं कितने बच्चे इस प्रश्न का सही सही जवाब दे पाते हैं कि निम्नलिखित में कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है।
तो देखिए अगर आप ग्यारह का ऑप्शन ए बता रहे हैं विटामिन बी, तो आपका बिल्कुल राइट आंसर है। विटामिन बी और सी, विटामिन बी और सी जल में घुलनशील होता है, बाकी सभी विटामिन जो है ये आपका वसा में घुलनशील होता है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए, यूरोप का अखाड़ा किस देश को कहा जाता है? बारह का सही सही जवाब बताएंगे कि यूरोप का अखाड़ा किस देश को कहा जाता है। देखिए अगर आप बेल्जियम बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल राइट आंसर है, यूरोप का अखाड़ा बेल्जियम देश को कहा जाता है, तो बारह का ऑप्शन है सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न का सही सही जवाब बताइए कि लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय ने बंगाल विभाजन किस वर्ष निरस्त कर दिया? फटाफट बताइए कि लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय ने बंगाल विभाजन किस वर्ष निरस्त कर दिया, फटाफट बताइए। तो आप सभी जानते हैं 1905 में बंगाल का विभाजन हुआ और 1911 में लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय ने बंगाल विभाजन को निरस्त कर दिया। तो तेरह का ऑप्शन डी अगर आप बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए कि कोझीकोड का प्राचीन नाम क्या है? कोझीकोड का प्राचीन नाम क्या है? तो ऑप्शन बी कालीकट हो जाएगा। कोझीकोड का प्राचीन नाम जो है कालीकट है, तो चौदह का ऑप्शन बी कालीकट बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पंद्रह नंबर का सही सही जवाब बताइएगा कि पूना समझौता कब हुआ? दो ही ऑप्शन है, दो ऑप्शन में जो भी सही आंसर है आपको बताना है कि पूना समझौता किस वर्ष हुआ। या तो ए होगा या तो बी होगा, क्योंकि फिफ्टी फिफ्टी का सवाल है। फटाफट सही जवाब बताइए कि पूना समझौता किस वर्ष हुआ था। आप सभी जानते हैं 1932 में पूना समझौता होता है, तो 25 सितंबर 25 सितंबर 1932 को पूना समझौता होता है, तो इसका सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा। अगर क्वेश्चन पूछे कि पूना समझौता कब हुआ था तो 25 सितंबर 1932 बता दीजिएगा, बिल्कुल आपका सही जवाब हो जाएगा। भी कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है कि दास कैपिटल पुस्तक के रचयिता कौन है। फटाफट सही जवाब बताइए कि दास कैपिटल पुस्तक के रचयिता कौन है। तो देखिए सोलह का अगर आप ऑप्शन सी कार्ल मार्क्स बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। दास कैपिटल पुस्तक रचयिता कौन है तो कार्ल मार्क्स है, तो सोलह का ऑप्शन सी आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न का सही सही जवाब बताइए कि कांग्रेस का प्रथम विभाजन किस अधिवेशन में हुआ था। I am waiting for your answer. सत्रह का सही सही जवाब बताइए कि कांग्रेस का प्रथम विभाजन किस अधिवेशन में हुआ था। आप सभी जानते हैं 1907 में कांग्रेस का विभाजन हो जाता है नरम दल और गरम दल में, और यह सूरत अधिवेशन था। सूरत अधिवेशन में कांग्रेस दो बल में दो दल में बढ़ जाते हैं, एक दल गरम दल हो जाता है, एक नरम दल हो जाता है। फिर 1907 में 1916 के लखनऊ अधिवेशन में दोनों आपस में मिल जाते हैं। रूस का रूस का राष्ट्रीय खेल क्या है? फटाफट बताइए अठारह का सही जवाब कि रूस का राष्ट्रीय खेल क्या है।
देखिए अगर आप शतरंज बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल सही जवाब है, रूस का राष्ट्रीय खेल शतरंज है। नेक्स्ट प्रश्न का सही सही जवाब बताइए कि माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने की? माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने की? उन्नीस का सही सही जवाब बताइए। तो रिचर्ड अल्टमैन ने, रिचर्ड अल्टमैन ने, एक आपका बिल्कुल राइट आंसर है, रिचर्ड अल्टमैन ने माइटोकॉन्ड्रिया की खोज की। नादिर शाह ने भारत पर आक्रमण किस वर्ष किया था? बीस का सही सही जवाब बताइए कि नादिर शाह ने भारत पर आक्रमण किस वर्ष किया था। देखिए बीस का अगर आप ए सत्रह सौ उनचालीस ईस्वी में बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल राइट आंसर है। नादिर शाह ने भारत पर आक्रमण सत्रह सौ उनचालीस ईस्वी में किया था, तो बीस का ऑप्शन ए सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न इक्कीस नंबर देखिए कि वुड डिस्पैच का संबंध किससे है? वुड डिस्पैच का संबंध किससे है? ट्वेंटी वन का सही सही जवाब बताइए कि वुड डिस्पैच का संबंध किससे है। तो आप सभी जानते हैं वुड डिस्पैच का संबंध शिक्षा से है। ये क्वेश्चन कई बार आपको करवाया है। विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी लोग फटाफट सही जवाब बताएंगे कि विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है। I am waiting for your answer कि विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है। तो देखिए बाईस का अगर आप ऑप्शन बी ग्यारह जुलाई बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल राइट आंसर है। विश्व जनसंख्या दिवस ग्यारह जुलाई को हर साल मनाया जाता है। एक नंबर का क्वेश्चन है, आप याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछा जाएगा। वुड डिस्पैच को किसने लागू किया? अभी आपको पता है कि वुड डिस्पैच जो है वह शिक्षा यानी एडुकेशन से संबंधित है, लेकिन इसको लागू किसने किया? सही सही बताइए कि वुड डिस्पैच को किसने लागू किया। लॉर्ड डलहौजी बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल राइट आंसर है, वुड डिस्पैच को लॉर्ड डलहौजी ने लागू किया था। अगला क्वेश्चन देखिए कि भारत का सबसे लंबा समुद्री पुल कौन सा है? फटाफट बताइए कि भारत का सबसे लंबा समुद्री पुल, समुद्री पुल बताया जा रहा है, फटाफट बताइए कि भारत का सबसे लंबा समुद्री पुल। तो देखिए इसका सही जवाब चौबीस का ऑप्शन बी हो जाएगा, बांद्रा वर्ली से लिंक, बांद्रा वर्ली सी लिंक जो है भारत का सबसे लंबी समुद्री पुल है, तो ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन का सही जवाब बताइए कि भारत का सबसे लंबा समुद्री पुल किस वर्ष खोला गया? जो अभी आपको बताया है उसी का, उसको कब खोला गया था, फटाफट बताइए।
तो देखिए यहाँ देखिए बांद्रा वर्ली सी लिंक को 24 मार्च 2010 को 24 मार्च 2010 को खोला गया था। तो 25 का ऑप्शन सी सही जवाब है। रेल बजट को सामान्य बजट से किस वर्ष अलग कर दिया गया, ये क्वेश्चन पूछा जाएगा क्योंकि बजट पेश होने वाला है फरवरी महीना में और रेल बजट को अलग से पेश किया जाता है, समझे कि नहीं? रेल बजट को सामान्य बजट से अलग पेश किया जाता है। तो यही आपको बताना है कि रेल बजट को सामान्य बजट से किस वर्ष अलग कर दिया गया। तो देखिए उन्नीस सौ चौबीस पच्चीस में, उन्नीस सौ चौबीस से पच्चीस के बीच में रेल बजट को सामान्य बजट से अलग कर दिया गया था। और अभी भी पीएम मोदी का जो सरकार है, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी, वो भी रेल बजट को अलग से पेश करती है। केंद्रा की खोज किसने की, फटाफट बताइएगा। ट्वेंटी सेवन का सही जवाब के केंद्रा की खोज किसने की। I am waiting for your answer. केंद्रा की खोज किसने की? देखिए अगर आप ऑप्शन सी रॉबर्ट ब्राउन बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल सही जवाब है। केंद्रा की खोज किसने की, तो रॉबर्ट ब्राउन ने की। अगला प्रश्न अट्ठाईस नंबर देखिए कि भारत के राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम को सर्वप्रथम किस वर्ष गाया है? भारत के राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम को सर्वप्रथम किस वर्ष गाया गया? तो देखिए आप सभी जानते हैं वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा आनंद मठ से लिखा, आनंद मठ से लिया गया है और इसको सबसे पहले जो गाया गया था वह उन अठारह सौ छियानवे में गाया गया था। अठारह सौ छियानवे में इसको गाया गया था। तो अट्ठाईस का ऑप्शन भी सही जवाब हो जाएगा। आगे देखिए कि वंदे मातरम गीत को सर्वप्रथम किस कांग्रेस के, फटाफट बताइएगा, देख लीजिए पूरा क्वेश्चन कि वंदे मातरम को कांग्रेस के किस अधिवेशन में सबसे पहले गाया गया। फटाफट बताइए कि वंदे मातरम को कांग्रेस के किस अधिवेशन में सर्वप्रथम गाया गया। देखिए ऑप्शन सी कोलकाता बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल सही जवाब है। वंदे मातरम को सबसे पहले कांग्रेस के आईएनसी के आ, कांग्रेस आ, के आ, कोलकाता अधिवेशन में सबसे पहले गाया गया। सीडेराइट किस धातु का अयस्क है, फटाफट बताइए। तीस का अगर आप ऑप्शन है लोहा बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल राइट आंसर है। सीडेराइट किस धातु का अयस्क है, तो लोहा धातु का अयस्क है। आगे देखिए पिग्मी किस देश के निवासी हैं? पिग्मी किस देश के निवासी हैं, फटाफट बताइए। पिग्मी किस देश के निवासी हैं?
तो कांगो बेसिन अगर आप बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल राइट आंसर है, पिग्मी जो है कांगो बेसिन देश के निवासी है। आगे देखिए, पैपुआ जनजाति का निवास क्षेत्र कहाँ है? पैपुआ जनजाति का निवास क्षेत्र कहाँ है? तो यह न्यूगिनी में है। पैपुआ जनजाति का निवास क्षेत्र न्यूगिनी में है, तो इसका सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा। ताप एवं विद्युत का सुचालक अधातु है। ताप एवं विद्युत का सुचालक अधातु है। फटाफट बताइएगा कि ताप एवं विद्युत का सुचालक अधातु क्या है। तो तैतीस का ऑप्शन है ग्रेफाइट हो जाएगा। ताप एवं विद्युत का सुचालक अधातु ग्रेफाइट है। आगे देखिए, संघीय मंत्री परिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव किस सदन में लाया जाता है? कतई प्रश्न, जहर प्रश्न याद रखिएगा कि संघीय मंत्री परिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव किस सदन में लाया जाता है। तो इसका सही जवाब केवल लोकसभा में हो जाएगा। चौंतीस का ऑप्शन है सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न का सही सही जवाब बताइए कि बाजरा उत्पादन में भारत का अग्रणी राज्य कौन सा है? बाजरा उत्पादन में भारत का अग्रणी राज्य कौन सा है? देखिए पैंतीस का अगर आप ऑप्शन सी राजस्थान बता रहे हैं तो आपका बिल्कुल सही जवाब है। बाजरा उत्पादन में भारत का अग्रणी राज्य राजस्थान है। बुशमैन कहाँ के प्रसिद्ध जनजाति है? फटाफट बताइएगा कि बुशमैन कहाँ के प्रसिद्ध जनजाति है। तो ये कलहारी मरुस्थल का, याद रखिएगा कलाहारी मरुस्थल का बुशमैन जो है वो प्रसिद्ध जनजाति है। भारत में पुर्तगाली साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? ये क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए आपको याद रखना होगा। इतिहास से क्वेश्चन है कि भारत में पुर्तगाली साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है। तो थर्टी सेवन का ऑप्शन है अल्फांसो डी अल्बुकर्क को। अल्फांसो डी अल्बुकर्क को भारत में पुर्तगाली साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। तो थर्टी सेवन का ऑप्शन है सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न का सही जवाब बताइए कि जीव द्रव की खोज किसने की? जीव द्रव की खोज किसने की? तो जीव द्रव की जो खोज है वो डुजार्डी नामक वैज्ञानिक ने की। तो ऑप्शन है सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए, भारत छोड़ो आंदोलन के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? फटाफट सही जवाब बताएंगे कि भारत छोड़ो आंदोलन के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो मौलाना अबुल अबुल कलाम आजाद थे। भारत छोड़ो आंदोलन के समय कांग्रेस के अध्यक्ष मौलाना अबुल कलाम आजाद थे। तो ऑप्शन बी सही जवाब हो जाएगा। चु, चूकची कहाँ की प्रमुख जनजाति है? फटाफट बताइएगा कि चूकची कहाँ की प्रमुख जनजाति है। तो देखिए यह उत्तर पूर्व या पूर्वी एशिया का जनजाति है, तो ऑप्शन सी सही जवाब हो जाएगा। आज का लास्ट प्रश्न है और सभी लोग इस प्रश्न को होमवर्क में बताएंगे, यानी कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि केंद्रिका की खोज किसने की थी। इस प्रश्न का सही सही जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अभी तक इकतालीस क्वेश्चन किए, इकतालीस क्वेश्चन में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए आप कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा। और जय हिंद, जय भारत।